ऑडिट करना भी एक आर्ट है। अगर आपने ऑडिट करना है और आपको दिन में चार पांच ऑडिट करने पड़ जाएंगे तो आप एक वेबसाइट को लेकर बैठे नहीं रहेंगे और उसको डिटेल में जो है ना आप उसको ऑडिट करते रहेंगे तो बड़ा हेक्टिक हो जाएगा, बड़ा जो है ना डिफ़िकल्ट हो जाएगा आपको क्विकली। और डिपेंडिंग ऑन कि आपने पैसे लिए हैं या नहीं लिए हैं, आपने फ्री देना है या कैसे देना, तो ये चीज़ों को मोनेटाइज करने के लिए आपको थोड़ा सा स्मार्ट वर्क करना पड़ेगा। स्मार्ट वर्क करने के लिए आपको टूल्स यूज़ करने होते हैं और seo को एक एक बड़ा अच्छा टूल है जो कि एस ई एम रश वालों ने बनाया। seo को एक एक फ्री ब्राउज़र की क्रोम क्रोम ब्राउज़र या फायरफॉक्स की एक एक्सटेंशन है जो आप इंस्टॉल कर लें तो आपको बहुत सारी चीज़ें जो बेसिकली आपने खुद जाके ढूंढनी थी वो ये टूल खुद ही निकाल के दे देता है। इससे पहले कि मैं आपको ऑडिट बताऊं, मैं आपको ये टूल्स बताना चाहूँगा कि ये कैसे आपको हेल्प करेंगे उसकी ऑडिट के अंदर। लेकिन एक चीज़ और भी मैं आपको समझाना चाहूँगा कि टूल्स सिर्फ टूल्स होते हैं, आपका दिमाग सबसे इम्पोर्टेंट काम जो है वो करता है वो है स्ट्रेटजी। आपने क्या करना है, आपने टूल को कैसे यूज़ करना है, टूल नो डाउट आपको बहुत सारी चीज़ें हेल्प करके बड़ी इजीली आपके सामने रख देगा, उससे आप फ़ायदा उठाएं, उसमें कोई शर्म नहीं है, कोई हर्ज नहीं है और आप उसको प्रॉपरली उससे इंफॉर्मेशन लेकर आप रख सकते हैं। टेक्नोलॉजी को अपने फ़ायदे के लिए यूज़ करें, लेकिन सिर्फ टेक्नोलॉजी पर रिलाई मत करें। seo या कोई भी दुनिया में चीज़ जो है वो बजाय इसके लेबर वर्क के अलावा जो दिमाग का काम है वो आप ही ने करना होता है और असल में पैसे भी उसी काम के मिलते हैं। टूल ये अगर आपको पता है, ये टूल क्लाइंट को भी पता है, अगर क्लाइंट भी इसी टूल को जानता है तो आप में उसमें फ़र्क क्या रह गया? तो बेसिकली उसको काम नहीं आता, आपको काम आता है। आपने ये चीज़ इंश्योर करनी है और इसी चीज़ के साथ आपने इस टूल को यूज़ करना है। मैं आपको seo Quake बताऊंगा कि ये कैसे काम करता है, ये क्या करता है, एंड देन फिर हम इसको जब ऑडिट करेंगे तो उसमें से हम इसमें से इंफॉर्मेशन लेकर उसी ऑडिट के अंदर ऐड भी करेंगे जो कि आपकी ऑडिट बड़ी क्विकली जो है फिनिश कर सकेगा। आई होप कि आपको टूल समझ आया। इसको हम मज़ीद यूज़ करने के मैं आपको बताऊंगा तरीका कि कैसे आप इसको इसी इन्फॉर्मेशन को ऑडिट में डाल सकते हैं।